हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं Savita Oil Technologies Ltd से रिलेटेड। कंपनी करती क्या है, बिजनेस मॉडल क्या है, ये हमने यहाँ पर पहले भी डिस्कस किया हुआ है। If I am not wrong, मैंने यहाँ पर सविता ऑयल से रिलेटेड यहाँ पर ऑलरेडी वीडियो बनाई है और कुछ दिन पहले ही बनाई है, थ्री वीक्स पहले ही यहाँ पर वीडियो बनाई है। बट आप यहाँ पर देख पा रहे होगे इस पर्टिकुलर शेयर में एक अच्छी खासी गिरावट कल के दिन में आती हुई दिखाई दी। रीज़न क्या है और क्या ये एक बैड थिंग है या फिर यहाँ से एक शेयर ने दोबारा पलटी ले सकता है और अच्छे खासे तरीके से एक अच्छा खासा शेयर भागता हुआ नजर आ सकता है। उसी चीज़ से रिलेटेड हम क्या करने वाले हैं, बात करने वाले हैं। बट बिफोर द वीडियो में आगे बढ़े, आपसे हमेशा की तरह रिक्वेस्ट रहेगी कि आप हमारे channel I am Smallcap Investor को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करनी है, चीज़ों को सीखने पे ध्यान देना और सीखने का तरीका मैंने हमेशा बताया है। वीडियोस को जाके देखना है, जब वीडियोस को देखेंगे तो सीखने को मिलेगा। बट आठ मिनट की वीडियो में आप बेसिक टू एडवांस जो आपको पता होनी चाहिए ना, वो शायद ना पता कर पाए, इसलिए आप हमारे course double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven पे कॉन्टैक्ट करके basics to advance technical research, fundamental share क्यों भागते हैं, क्यों गिरते हैं, कौन सा शेयर लेना चाहिए, कौन सा शेयर बेचना चाहिए, वो सभी चीज़ आपको इस पर्टिकुलर कोर्स में पता चलती हुई नजर आएगी। पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market, online notes, सब कुछ यहाँ पर दिया जाता है। एक बार कोर्स कंप्लीट होने के बाद पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं है, जस्ट छः महीने से एक साल का एक्सपीरियंस लीजिएगा, चीज़ें अपने आप आपके लिए शॉर्ट होती हुई नजर आएगी। बाकी हम बात करें, अगर आपको काम भी करना है तो भी इन नंबरों पे कांटेक्ट करके आप हमारे साथ जुड़ के अच्छा खासा काम कर सकते हैं STOCK MARKET में। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं। तो हम बात कर रहे हैं सविता ऑयल टेक्नोलॉजी। यहाँ पर देखिए सविता ऑयल, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा तीन हजार पाँच सौ पैंतीस करोड़ रुपए की कंपनी है। जब मैं इतने छोटे शेयर से रिलेटेड बातें करूं, तीन हजार पाँच सौ पैंतीस करोड़ मतलब स्मॉल कैप। स्मॉल कैप का मतलब क्या है? स्मॉल कैप का मतलब है कि सबसे पहले हमारे चैनल का नाम Smallcap Investor है। दूसरा, जब स्मॉल कैप की बात करूं तो याद रखिएगा वॉलेटिलिटी बहुत रहेगी। कैसी वॉलेटिलिटी रहेगी कि शेयर जब भागेगा तो आपके कुछ ही टाइम में, है ना, एक एक साल में पैसे दो दो तीन तीन गुना करता हुआ नजर आएगा, पर जब गिरेगा तो वो छीनता भी नजर आएगा। आपको पता चलेगा कि तीन सौ रुपये वाला स्टॉक कब कम में सौ रुपये हो गया और वही सौ रुपये वाला स्टॉक कब कम में छः सौ रुपये हो गया। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, है ना। सही टाइम पे लेकर सही टाइम पे बेचना वो एक कला है जो अपने कोर्स में हम यहाँ पर सिखाते हैं। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा, पहली बात। दूसरी बात, सविता ऑयल करती क्या है, तो यहाँ देखिए नाइनटीन सिक्सटी वन में जब ये कंपनी स्टैब्लिश हुई थी, है ना, ये यहाँ पर ट्रांसफार्मर ऑयल्स, वाइट ऑयल्स और अलग-अलग तरीके के ऑयल्स और लुब्रिकेंट प्रोडक्ट्स यहाँ पर बनाती हुई नजर आती है। जाके इनके वेबसाइट पे देखेंगे तो आपको पता चलेगा ट्रांसऑयल्स के नाम से इनके प्रोडक्ट, बायो ट्रांसऑयल्स के नाम से इनके प्रोडक्ट, ट्रांसऑयल सिंथ हंड्रेड के नाम से लुब्रिकेंट ऑयल्स ये बनाते हुए नजर आते हैं, white oil and liquid paraffin, अलग अलग तरीके के यहाँ पर आ, आ, ये कंपनी का ऑयल से रिलेटेड काम करती हुई नजर आती है। तो एक बार जाके देख लीजिए, है ना, आपने नाम भी सुना होगा, इनके वेबसाइट पे भी आप गए होंगे, आपको समझ में आ रहा होगा कि ये कंपनी क्या करती है। बाकी यहाँ पर देखिए investment in excess of 50 megawatt installation capacity renewable energy, तो अब ये RENEWABLE ENERGY से रिलेटेड भी कंपनी काम करती हुई नजर आती हुई आपको दिखाई दी जाएगी। तो कंपनी क्या है, अच्छा खासा काम करती हुई नजर आ रही है। अब देखिए यहाँ पर तो मार्केट कैप 3535 करोड़ है, 17 का पी है, इंडस्ट्री का भी 15 का है, ना तो शेयर सस्ता है और ना ही महँगा है, ठीक है। आर ओ सी ई काफ़ी अच्छी नज़र, ठीक नज़र आती है। आर ओ ई तक की बात करें तो 13 के आसपास है, बट शेयर भागता है तो R O C, R O E, P E ये सब भागने लग जाते हैं, तो इसलिए ज़्यादा लोड नहीं लेना है। इसके अलावा हम बात करें कंपनी की, तो कंपनी का फेस वैल्यू की बात करें, 2 की फेस वैल्यू है, इंट्रिंसिक वैल्यू 412 के आसपास है, 512 पे ये शेयर चलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। अब ये शेयर में एक गिरावट होती हुई नजर आई, इस गिरावट के पीछे का रीजन क्या है, ठीक है, एक गैप डाउन होता हुआ नजर आया, उसके पीछे का रीजन क्या है। सबसे पहली बात तो मार्केट, ठीक है ना, आप देख ही रहे हैं मार्केट में भी गिरावट थी, मार्केट की गिरावट के साथ साथ ये शेयर ने भी अच्छी खासी गिरावट दिखाई, ठीक है। दूसरी बात है कंपनी के रिजल्ट, परसों के दिन यहाँ पर इसके रिजल्ट भी आते हुए दिखाई दिए थे 11 तारीख को, और जब इसके 11 तारीख को रिजल्ट आए थे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि कंपनी ने हाईएस्ट एवर सेल्स करके दिखाई है 973 करोड़ की, जो कि ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा है, but just because of expenses, company के एक्सपेंसेस भी उतने ही बढ़ते हुए नजर आए। कंपनी का यहाँ पर जो प्रॉफिट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट, वो क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे गिरता हुआ नजर आया, जिसकी वजह से कंपनी के मार्जिन पे इफेक्ट आता हुआ दिखाई दिया, एज वेल एज कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी यहाँ पर गिरावट देखी गई और उसी कारण ईपीएस भी कम होता हुआ नजर आया, है ना। तो ये इस रीजन से यहाँ पर क्या हुआ, ये शेयर गिरता हुआ नजर आया। अब क्या शेयर ये कंपनी के रिजल्ट्स वाकई खराब है? तो देखिए एक आध क्वार्टर ऊपर नीचे चलता रहता है, और खराब प्रदर्शन के पीछे का रीजन क्या है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए, जब हम बात कर रहे हैं मार्च क्वार्टर की, मतलब दिसंबर से, जनवरी से लेके मार्च क्वार्टर, है ना, पूरा का पूरा जो ये रिजल्ट आते हैं उसके दौरान। तो अब यहाँ पर देखोगे, यहाँ पर दिसंबर से लेके अगर हम यहाँ पर देखा देखें, ठीक है ना, तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पर से ऑयल प्राइस लगातार बढ़ते हुए नजर आए, ठीक है ना। यहाँ पर 72 से 92 के आसपास यहाँ पर शेयर प्राइस ऑयल के जाते हुए नजर आए, और कंपनी का काम क्या है उसी चीज़ से रिलेटेड है। तो इस वजह से सबसे पहले यहाँ पर ऑयल के प्राइस की वजह से यहाँ पर इनको प्रॉब्लम आती हुई दिखाई दी। दूसरी बात यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा इनके रिजल्ट में कि कंपनी यहाँ पर क्या करती हुई नजर आ रही है। यहाँ पर आप जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कंपनी की जो इन्वेंट्रीज और वर्किंग प्रोग्रेस में है वहाँ पर पैसा खर्च होता हुआ दिखाई दिया कंपेयर टू लास्ट क्वार्टर। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे बाईस सौ पैंसठ लाख करोड़ लाख रुपए का यहाँ पर लगभग 22-23 करोड़ रुपए यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में लगते हुए नजर आए हैं, जो कि आने वाले टाइम में इस कंपनी को अच्छा खासा मौका देते हुए नजर आएंगे, है ना। कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम करती हुई नजर आती हुई दिखाई देगी। तो कंपनी की सेल्स से समझ में आ रहा है कि कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा काम कर रही है। जस्ट बिकॉज ऑफ इन्फ्लेशन, क्योंकि ये ऑयल से रिलेटेड है तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे यहाँ पर चलता रहता है। यहाँ पर ईयरली बेस पे बात करें तो ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है, जो कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, ठीक है। आप एज वेल एज रिजर्व्स की बात करें, कंपनी के रिजर्व्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। कंपनी के पास बोरोइंग की बात करें तो आ, कोई किसी भी तरीके की बोरोइंग नहीं है और शायद यहाँ पर डिविडेंड भी देते हुए नजर आए हैं ना, चार रुपए के आसपास का, तो जाके एक बार पढ़ दीजिएगा तो आपको यहाँ पर समझ में आता हुआ नजर आएगा। और यहाँ पर देखिए वर्किंग प्रोग्रेस में मार्च 2024 में 19 करोड़ रुपए के लगभग, है ना, ये, और अभी ये शायद अपडेट हुआ है तो और ज़्यादा यहाँ पर पैसे खर्च करते हुए नजर आए। इसका फायदा आने वाले टाइम में आपको होता हुआ नजर आएगा। 404 करोड़ रुपए के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, है ना। एज वेल एज कैश की बात करें 122 करोड़ रुपए। और जैसे कि हमने यहाँ पर इनकी वेबसाइट पे देखा था कि कंपनी यहाँ पर क्या कर रही है, कंपनी यहाँ पर कर रही है, है ना, 50 यहाँ पर इन्वेस्टमेंट किया है, 50 मेगावाट इंस्टॉलेशन कैपेसिटी, ठीक है। जब इसका का, काम किया है तो यहाँ पर जो इनकी एनर्जी वगैरह जो यहाँ पर में काम पैसे लगते हैं, ठीक है ना, जो मटेरियल एक तरीके से, तो वो कम होते हुए नजर आएंगे और इसका फायदा कंपनी को आने वाले टाइम में लगता हुआ नजर आएगा। और जब ये चीज़ें कम हो जाएगी तो प्रॉफिट का रेशो बढ़ता हुआ नजर आएगा, प्रॉफिट का रेशो बढ़ेगा तो शेयर भी यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा। थोड़े बहुत टाइम के लिए शायद प्रॉब्लम हो सकती है, बट लंबे टाइम के थोड़ा सा नज़रिए से देखोगे तो ये अपॉर्चुनिटी है, ये गिरावट एक अपॉर्चुनिटी की तरह काम करती हुई नजर आ सकती है। पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं, एज वेल एज आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर प्रमोटर्स ने थोड़ी सी हिस्सेदारी बेची है, बट जो हिस्सेदारी बेची है उसमें यहाँ पर आप डीआईएस की बात करेंगे तो डीआईएस ने वो हिस्सेदारी खरीदते हुए नजर आए हैं, बल्कि पब्लिक की हिस्सेदारी थोड़ी सी खरीदी है, ओके, एफआईएस की हिस्सेदारी थोड़ी सी खरीदी है। तो यहाँ पर अच्छी खासी खरीदारी हुई है इंस्टेड ऑफ बेच बिकवाली, है ना। H D F C mutual fund और यहाँ पर ये गौतम एंड नेहरा ने थोड़ी सी यहाँ पर शेयर यहाँ पर बेचे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा बाकी हम देखे जाए तो यहाँ पर बाइंग ही हुई है, सेल के यहाँ पर कोई नहीं है। फेब 2023 में भी प्रमोटर्स ने यहाँ पर बाइंग करी थी, तो वो सारी चीज़ें हैं। बाकी बात करें ओवरऑल चीज़ों की तो ओवरऑल चीज़ें हमें कैसी नज़र आती है, ओवरऑल चीज़ें यहाँ पर ठीक ठाक नज़र आती है, किसी तरीके का कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नज़र नहीं आती। तो अब बात करते हैं इसके चार्ट से related, but before that chart में आगे बढ़े चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन और इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हो और साथ में यहाँ पर हमारे साथ काम कर सकते हैं। तो सविता ऑयल की अगर मैं बात करूँ तो देखिए गिरावट हुई, ठीक है, टॉप बनाया, टॉप बनाने के बाद यहाँ पर गिरावट हुई और यहाँ से इसे ऊपर भी जाना था और यहाँ से गिरावट का भी एक संकेत था। तो यहाँ पर एक सपोर्ट था, उसी सपोर्ट को नीचे लेके ऊपर की तरफ आया और यहाँ पर आप देखेंगे अगर मैं आपको पाँच मिनट के चार्ट पैटर्न पर ले जाऊंगा तो आपको समझ में आएगा कि जिस जो ये गिरावट हुई थी इसी में ही लगभग लगभग अच्छी खासी क्वांटिटी इस पर्टिकुलर एरिया में बाइंग करते हुए नजर आए, यहाँ पर फायदा उठाते हुए इस पर्टिकुलर शेयर में नजर आए, ठीक है ना। तो आपको वो चीज़ें समझनी होगी और ऐसा नहीं है कि थोड़ी बहुत शेयर खरीदे गए, यहाँ पर आपको देखोगे तो आपको समझ में आएगा एक सौ छियासी सॉरी वन एटी सिक्स लगभग एक लाख छियासी हज़ार शेयर का ट्रेड हुआ था, ठीक है। पॉजिटिव साइड पे यहाँ पर देखोगे तो वन लाख नाइन्टी थाउजेंड, यहाँ देखोगे तो दो लाख सैंतीस हज़ार शेयर, है ना। तो यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग होती हुई नजर आई है और मार्केट क्या हो रहा है, धीरे धीरे ऊपर जा रही है। और जैसे ही यहाँ पर आ, चार तारीख के बाद जब ये रैली आती हुई दिखाई देगी, है ना, मार्केट में, तो यहाँ पर फिर नेगेटिविटी पॉजिटिविटी वो सबको भूल के शेयर में क्या होगी, तेजी होती हुई नजर आ सकती है। तो यहाँ पर कोशिश करना है एक बार निकलने की, बाकी क्यों, क्योंकि ये शेयर यहाँ पर या यहाँ पर दोबारा आपको मिलता हुआ नजर आ सकता है, ठीक है। और उसके बाद जब ये पूरा कंसोलिडेशन से निकल जाएगा, है ना, तो एक तेजी दोबारा होती हुई नजर आएगी। जो इस शेयर को जो मैंने यहाँ पर बोला था कि शायद हज़ार रुपये तक ये शेयर जा सकता है, तो शायद हज़ार रुपये तक ये शेयर यहाँ पर से जा सकता है। क्यों? क्योंकि इस एरिया में अच्छी खासी बाइंग होती हुई नजर आई है, सेलिंग होती हुई नजर नहीं आई है। तो इस चीज़ को आपको समझना होगा, इसी को प्राइस एक्शन वॉल्यूम एनालिसिस कहा जाता है, ठीक है, जो हम अपनी क्लास में यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से ब्रीफली समझ समझाते हैं कि होता क्या है। बट स्टिल वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर, इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you so much, God bless.